TB मुक्त भारत के लक्ष्य को समय पूरा करने की दिशा में आगे बढ़ते हुए अब आयुष चिकित्सकों को भी इस अभियान में जोड़ा गया है। अब आयुर्वेदिक स्वास्थ्य संस्थानों में आने वाले TB मरीजों की जानकारी आयुर्वेदिक चिकित्सक निक्षय पोर्टल पर अपलोड करेंगे। इसके लिए आयुर्वेदिक अधिकारियों व चिकित्सकों के निक्षय आईडी जनरेट किए गए हैं। आयुर्वेदिक हेल्थ सेंटरों में जो भी TB मरीज आते थे, आयुष विभाग उसके लिए रेफरल यूनिट के तौर पर काम कर रहा था और मरीजों को भेज देता था। हालांकि आयुष विभाग पहले से TB मरीजों के लिए काम कर रहा था, लेकिन अब कहीं ना कहीं रिपोर्टिंग में गैप आया तो यह निर्णय लिया गया कि आयुष विभाग को निक्षय आईडी जनरेट की जाए। शिमला में रीओरिएंटेशन प्रोग्राम आयोजित। हाल ही में राज्य स्तरीय रीओरिएंटेशन प्रोग्राम किया गया, जिसमें सभी नोडल ऑफिसर्स, जिला आयुर्वेदिक ऑफिसर्स, सब डिविजनल आयुर्वेदिक ऑफिसर्स ने भाग लिया। इस दौरान आयुर्वेदिक चिकित्सकों को भी निक्षय पोर्टल पर इनरोल करने की बात कही गई। साथ ही इस तरह से आयुष चिकित्सकों को किस तरह से निक्षय पोर्टल में इनरोल करना है, इसकी विस्तृत जानकारी दी। इसके अतिरिक्त शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों में आयुष चिकित्सकों व अधिकारियों को पेश आने वाली समस्याओं से निपटने के बारे में भी जानकारी दी गई। अब यदि कोई TB मरीज आयुर्वेदिक चिकित्सा संस्थान में जाता है तो डॉक्टर उसे देखेगा और मरीज की पूरी डिटेल निक्षय पोर्टल में अपलोड कर देगा। आयुष चिकित्सकों की आईडी जनरेट होने से अब TB मरीज कहीं भी छूटेगा नहीं। जो गैप पहले रह गया था वो भी दूर होगा। इससे जो वर्ष 2024 में हिमाचल को TB मुक्त बनाने का लक्ष्य है उसे भी पूरा किया जा सकेगा।
आयुष विभाग तो शुरुआत से ही जो है वो जितने भी रेफरल्स होते थे उनके AHCs में आते थे, आयुर्वेदिक हेल्थ सेंटर्स में, उनको जो है रेफरल यूनिट के तौर पे जो है काम कर रहा था और पेशेंट्स को भेज देता था। फिर धीरे धीरे जो है जब रिपोर्टिंग में कहीं ना कहीं गैप आया तो उसमें ये किया गया कि आयुष विभाग को जो है वो निक्षय आईडी जो है जनरेट की जाए। इसी सिलसिले में जो है वो रीओरिएंटेशन प्रोग्राम 27 जुलाई को जो है शिमला में सभी nodal officers, district Ayurvedic officers, sub division officers का जो हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ हुआ था और उसमें जो है हमारे एडिशनल डायरेक्टर ने भी शिरकत की थी और उनको जो है वो रीओरिएंटेट किया गया कि इसमें जो है आप किस हिसाब से जो है वो पोर्टल में जो है अपने आप को एनरोल करेंगे। और आगे जब हमारी सब डिविजन्स की जो मंथली मीटिंग्स होती हैं उसमें जितने भी आयुष जो मेडिकल ऑफिसर्स थे उनको और साथ में जो इंचार्जेस हैं आयुर्वेदिक फार्मेसी ऑफिसर्स, उनको भी जो है वो उस मीटिंग में जो DTO थे हर एक सब डिवीज़न में और जो NTEP के ऑफिशियल्स थे, उन्होंने उनको एनरोल कैसे करना है उस पोर्टल में वो पूरा जो है वो डिटेल में समझाया और जो उनको ग्राउंड लेवल पे कोई प्रॉब्लम्स आती हैं तो उनको कैसे सॉल्व करना है STS के थ्रू, चाहे वो रूरल एरियाज़ में है चाहे वो सबर्ब में है, उनको उस हिसाब से बताया गया। उससे कहीं पर भी अगर कहीं गैप है या कोई पेशेंट जिसकी वो रिपोर्टिंग नहीं हो रही है और वो रेफरल के कारण रह जाती थी, तो उसमें जैसे ही पेशेंट आएगा AHC में, वहाँ पर डॉक्टर उसको जो है वो देखेगा और उसको जो है वो कप दे के साथ ही उसका डिटेल्स जो है वो उस पोर्टल में फिल कर देगा। तो उससे क्या होगा कि ID generate होने से पेशेंट कहीं पर भी जो है वो छूटेगा नहीं और कहीं भी ऐसा नहीं होगा कि रेडिएशन में जो कोई प्रॉब्लम आए।